Hello guys, welcome back YouTube channel. So आज हम देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का sample question paper board exam 2022 के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखो ये आपका फिजिक्स का पेपर है, टाइम आपका साढ़े तीन घंटे रहने वाले हैं, सत्तर मार्क्स का आपका पेपर है और तीस मार्क्स का प्रैक्टिकल रहेगा। पेपर के स्टार्टिंग में आपको जनरल इंस्ट्रक्शन दिए रहेंगे कि हर सेक्शन में कितने क्वेश्चन है, कितना मार्क्स है, जो भी पूरा इन्फॉर्मेशन दिया है यहाँ पर आपको रहेगा जनरल इंस्ट्रक्शन करके में। तो सबसे पहले है सेक्शन ए, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, दस दस मार्क्स के लिए आपको एमसीक्यू दिया गया है। तो देखो एमसीक्यू में क्या होता है कि न्यूमेरिकल भी आते हैं तीन। देखो एमसीक्यू दस मार्क्स का है तो सात मार्क्स का थ्योरी पे बेस्ड रहता है और तीन मार्क्स का न्यूमेरिकल जो न्यूमेरिकल पे बेस्ड होता है एमसीक्यू। सो एमसीक्यू में खास करके आपको जो यहाँ पर देख सकते हो कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद इसमें देखो एमसीक्यू में भी जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो the Boolean expression for NOR gate. So जो आपका लास्ट सेमीकंडक्टर में NOR gate, not gate, AND gate और N A N D gate, जो सब गेट हैं उसमें से एमसीक्यू में तो आएगा ही एक मार्क्स के लिए, मिनिमम एक मार्क्स के लिए तो आने ही वाला है उसमें से एमसीक्यू के पार्ट में कि इसका बुलियन एक्सप्रेशन क्या है या फिर उसका दूसरा आउटपुट क्या है, इनपुट ए रहेगा तो। सो, ऐसा देखो जो भी आपका सेमीकंडक्टर में वो जो टेबल है लॉजिक गेट वाला, वो टॉपिक बहुत अच्छे से कर लो। उसमें से एमसीक्यू के लिए या फिर वन मार्क्स के लिए या फिर चार मार्क्स के लिए लॉजिक गेट के ऊपर आपको नो, शॉर्ट नोट लिखने को आ सकता है। लॉजिक गेट ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, आप यहाँ पर एमसीक्यू देख सकते हो। Then उसके बाद क्वेश्चन टू रहेगा वन लाइन क्वेश्चन वाला। तो यहाँ पर आप देख सकते हो what is mean by sphere of influence, कैसे क्वेश्चन आप यहाँ पर दे सकते हो। सो यहाँ पर जो डेफिनेशन जो रहती है छोटी छोटी, यहाँ पर इसमें वो पूछा जाएगा डेफिनेशन, या फिर जो छोटे न्यूमेरिकल्स होते हैं वो भी पूछे जा सकते हैं इसमें। जो न्यूमेरिकल जो एक दो लाइन में हो जाते हैं इजीली, एकदम छोटे छोटे न्यूमेरिकल इजीली जो भी वैल्यू दिया है उसको डाल कर इजीली हो जाता है, वैसे न्यूमेरिकल यहाँ पर पूछे जाएंगे। उसके बाद सेक्शन बी यहाँ पर आप देख सकते हो। सो इसमें थोड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे, सोलह मार्क्स के लिए आपका यहाँ पर सेक्शन सी होने वाला है। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो what is this significance of zeroth law of thermodynamics. So इसमें ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपको उसमें डिफाइन भी करना होगा और उसके बाद में थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक देखना देना होगा, उसका थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देना होगा। इससे पहले वन मार्क वाले में खाली डेफिनेशन देना होता था, बट इसमें आपको डेफिनेशन के साथ साथ थोड़ा उसका इन्फॉर्मेशन भी देना होगा और न्यूमेरिकल भी थोड़े बड़े आने वाले हैं इसमें। एंड जो भी वैल्यू दिया है आपको यहाँ पर वैल्यू दिया रहेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो आप कौन, कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। सो, जो हाइजेंस वाला आपको दिया गया है, हाइजेंस, हाइजेंस थ्योरी जो है, हाइजेंस प्रिंसिपल, वो वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर ज़रूर क्वेश्चन आएंगे क्योंकि वो हमेशा चाहे किसी भी कॉलेज का आपका प्रीलियम वगैरह हो, यूनिट टेस्ट हो, उस पर क्वेश्चन तो आते ही हैं। वेव, वेव ऑप्टिक्स टॉपिक में से, इस चैप्टर में से जो हाइजेंस प्रिंसिपल है उसमें से क्वेश्चन आने ही वाले हैं।
तो उसके बाद state the use of potentiometer, so आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद पार्ट सी आता है। सो इसमें आपको कोई एट अटेम्प्ट करने होंगे। कैसे आप, कैसे क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पर। सो इसमें आपको जो एक्सप्रेशन है उसको डिराइव करना होगा, और जब भी आप एक्सप्रेशन को डिराइव करते हो ना तो उससे रिलेटेड कोई डायग्राम अगर है तो आपको वहाँ पर बनाना होगा, उससे रिलेटेड कोई डायग्राम वगैरह हो गया उसको अच्छे से बना के लेबल करना होगा एक्सप्रेशन में। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये वाला है state and prove theorem of parallel axis. तो ये वाला जो थ्योरम है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हर जिले में हर जगह पर लगभग यूनिट टेस्ट हो गया या फिर प्रीलियम ले लो, ये वाला पूछते ही है, कॉलेज वाले भी पूछते हैं और बोर्ड वाले भी पूछेंगे ही, ठीक है। इसे आप बहुत अच्छे से कर लो बाकी सबके साथ, ठीक है। State and prove theorem of parallel axis. उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, तो देखो जो लास्ट के कुछ सेक्शन होते हैं सी और डी, उसमें जो भी क्वेश्चन होते हैं वो खास करके डिराइव एंड एक्सप्रेशन। सो उसमें आपको एक्सप्रेशन को डिराइव करना होता है। तो जब भी आप एक्सप्रेशन को डिराइव करते हो, कुछ ऐसे बड़े क्वेश्चन को लिखते हो, तो उससे रिलेटेड जो डायग्राम होता है उसको भी बनाना बहुत जरूरी होता है। अगर आपने डायग्राम बना दिया ना तो टीचर पे एक बहुत ही ज़बरदस्त इंप्रेशन पड़ने वाला है, वहाँ पर आपको पूरा मार्क्स मिलेगा अगर आपको आपका बाकी सब नीचे सही है तो। सो यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद लास्ट का डी है। सो, ऐसे में क्या होता है, जो लास्ट का सेक्शन है इसमें एक ही क्वेश्चन में दो तीन अलग अलग क्वेश्चन पूछ जा-, पूछे जाते हैं। सो, इसके लिए आपको प्रिपेयर होना होगा। एक ही क्वेश्चन में देखो यहाँ पर दो अलग अलग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में part A and part B A हो गया। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो उसके एक्सप्लेन करना होगा किसी चीज़ का वर्किंग, ट्रांजिस्टर का वर्किंग, उसका पूरा सर्किट डायग्राम बना के। सो, ये था आपका एक सिंपल क्वेश्चन पेपर। ऐसे ही क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। एंड uh, बाहर से अगर कोई क्वेश्चन आता है जो twenty five percent related syllabus है उसमें से कुछ आता है तो उसका टेंशन मत लो, बाद में बोर्ड उसको मिस्टेक मानेगा और उसका मार्क्स आपको देगा, जैसे इंग्लिश में एक मार्क्स मिला है। सो, ये था आपका सैम्पल पेपर। देखो अगर आपने फिजिक्स के लिए अभी तक कुछ पढ़ा नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, एक्सरसाइज पढ़ सकते हो बाकी सब चैप्टर का। एंड जो इजी चैप्टर है जैसे कि सेमीकंडक्टर हो गया और थर्मोडायनामिक्स भी हो गया, थर्मोडायनामिक्स केमिस्ट्री में भी है, और, और अगर आपने केमिस्ट्री का पढ़ा है थर्मोडायनामिक्स तो फिजिक्स का भी आप इजीली पढ़ पाओगे। And chapter number eleven magnetic material है, वो भी बहुत इजी चैप्टर है, इसमें से बहुत कुछ रिड्यूस हो गया है। सो, ऐसे जो छोटे मोटे चैप्टर हैं जिसमें से बहुत कुछ रिड्यूस हो गया है लेकिन फिर भी उसका चार पाँच मार्क्स है ऑप्शन के साथ, सो उसको आप बहुत अच्छे से पहले कर लो। एंड बाकी सब जो बड़े बड़े चैप्टर है जिनको आपने अभी तक पढ़ा भी नहीं, देखा भी नहीं, उसका एक्सरसाइज का न्यूमेरिकल कर लो। न्यूमेरिकल जो छोटे वाले न्यूमेरिकल है वन मार्क्स के लिए, दो मार्क्स के लिए, एंड उसका एमसीक्यू वगैरह कर लो। सो ये था आपका पेपर फिजिक्स का। बेस्ट ऑफ लक आपके फिजिक्स के पेपर के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।